हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ ketocip anti dandruff shampoo का, ठीक है। एंटी फंगल ये शैम्पू है। तो अगर आपके जैसे कि dandruff इन्फेक्शन वगैरह हो रहा है सर में, तो उसके कारण आपको हेयर लॉस भी देखने को मिल जाता है, काफ़ी खुजली वगैरह भी चलती है, तो उन लोगों के लिए ये शैम्पू काफ़ी अच्छा रहेगा। तो कंप्लीटली इसके बेनिफिट्स बताऊंगा, साइड इफेक्ट्स बताऊंगा, कैसे यूज़ करना है ये भी बताऊंगा। बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो ketocip शैम्पू के अगर प्राइस की बात करें तो 219 या 220 के आसपास इसका प्राइस रहता है। अप एंड डाउन भी आपको देखने को मिल सकता है, 200 का भी हो सकता है मिल जाए या 250 तक का मिले, ये भी आपको देखने को मिल सकता है। इसकी क्वांटिटी की बात करें तो आपको 100 ml की इसकी क्वांटिटी देखने को मिल जाती है। तो इस वजह से ये रेड कलर का अंदर से आपको देखने को मिल जाता है। तो अभी मैं आपको बॉक्स साइड में ही शो कर रहा हूँ, साइड में शैम्पू शो कर रहा हूँ, बिकॉज मैंने काफ़ी सारे शैम्पू ट्राई कर रखे हैं और मुझे पता है कि ये इनका वर्क कैसे रहता है, क्या ये वर्क करते हैं, ठीक है, कंप्लीटली बता रहा हूँ। तो अब क्या है कि इस शैम्पू में आपको क्या इंग्रेडिएंट देखने को मिल जाता है या कॉम्पोजिशन क्या देखने को मिल जाता है। इसमें आपको ketoconazole देखने को मिल जाता है 2% में, 1% में भी आता है इसका, ठीक है, वो अलग से वीडियो मैं कर दूंगा। तो ये 2% में ketoconazole में आ जाता है, ठीक है, ये शैम्पू ketocip. तो अभी इसका मतलब वर्क क्या रहता है, ketoconazole मेनली एंटी फंगल का काम करता है। कोई भी आपके फंगल इन्फेक्शन वगैरह हो रहा है, रिंग वर्म वगैरह हो रहा है, उनमें ketoconazole काफ़ी अच्छे से वर्क कर जाता है। इन्फ्लामेशन वगैरह हो रही है, वहाँ भी ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर जाता है। जैसे कि dandruff, सर में खुजली वगैरह होना, आपके dandruff काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, रिंग वर्म वगैरह बन जाना आपके स्कैल्प में, तो यहाँ पे मैं फोटो शो कर रहा हूँ, इस वजह से आपको ये सब चीज़ें देखने को मिल रही है। तो उनमें ये ketoconazole काफ़ी अच्छे से वर्क कर जाता है। अब जैसे कि कोई भी dandruff के कारण आपको हेयर लॉस भी देखने को मिल जाता है, हो सकता है आप डॉक्टर को दिखाने गए हो कि मुझे हेयर लॉस वगैरह हो रहा है, तो हो सकता है डॉक्टर तब आपको ये रिकमेंड कर दे कि आप ये शैम्पू यूज़ कर लो, इसको यूज़ करो। आप सोचोगे कि क्या ये एंटी हेयर फॉल शैम्पू है, तो नहीं, ये एंटी हेयर फॉल शैम्पू नहीं है। Dandruff वगैरह जैसे जाएगा तो आपका जैसे कि धीरे धीरे हेयर फॉल भी रुक जाता है, न्यू हेयर्स भी आने लग जाते हैं, तो इसलिए आपको anti dandruff shampoo दिए जाते हैं। इस शैम्पू में आपको 2% में ketoconazole देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा हार्ड रह सकता है। आप इसको यूज करोगे हो सकता है आपके हेयर्स बहुत ज्यादा ड्राई हो जाएंगे, ठीक है। आप इसको यूज करोगे हो सकता है आपके हेयर्स बहुत ज्यादा फ्रीजी हो जाए, आपको लग सकता है ये सब चीजें। तो कुछ डॉक्टर साथ में बोल देते हैं कि 2-3 ड्रॉप ऑयल की लेकर अच्छे से हैंड में मसल के वो अपने हैंड्स आप अपने हेयर्स पे मार लेना, ना कि स्कैल्प पे लगाना आपको। हेयर्स पे जैसे कि आपकी ऑयली स्कैल्प है तो ऑयली स्कैल्प के कारण भी dandruff बढ़ता है, तो इसलिए क्या कि आपको उस टाइम पे ऑयलिंग बिल्कुल बंद या कम कर देनी चाहिए, जिसके कारण क्या आपको dandruff धीरे धीरे जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। काफ़ी लोग क्या करते हैं, ऑयलिंग बहुत ज़्यादा करने लग जाते हैं, वैसे ही उनकी स्कैल्प ऑयली होती है, तो इसके ऑयल के कारण भी जैसे कि dandruff वगैरह बनता है। तो इसलिए आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। ऑयल भी आपको बिल्कुल कम कर देना है, जैसे कि वीक में एक बार लगा लिया, वो भी वॉश करने से 1 आवर पहले। ऐसा नहीं कि डेली आप ऑयलिंग कर रहे हो या चौबीस चौबीस घंटे के लिए पड़ा रहने दे रहे हो अपने सर पे ऑयल को। इससे क्या है कि फिर आप ये शैम्पू भी यूज़ करते जाओगे, ये क्लीन करने का काम तो करेगा, बट आप ऊपर से ऑयल लगाते जाओगे तो वापस से वो चीज़ें बनने लग जाएंगी आपकी स्कैल्प में। तो आपको क्या अपने हेयर्स को, स्कैल्प को अच्छे से क्लीन करते रहना है। इससे क्या होगा, आपका हेयर लॉस भी धीरे धीरे रुक जाएगा, dandruff भी जाने लग जाएगा। 10 से 15 दिन में ही आपको कुछ हद तक रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, अगर आप 2% में ketoconazole यूज़ कर रहे हो।
बस कुछ लोगों को ड्राइनेस बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है इसके साथ में, अगर आप इसको अल्टरनेट डेज पे बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो। जिसको थोड़ा बहुत dandruff रहता है वो इसको जैसे कि वीकली यूज़ कर सकता है, वीक में एक बार यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बाकी आप कोई माइल्ड शैम्पू, अदर शैम्पू चलता है वो चलने दे सकते हो। अगर किसी को बहुत ज़्यादा dandruff पपड़ियाँ सी बन रही हैं तो वो आप इसको जैसे कि एक दिन के गैप में यूज़ करोगे। ऐसा भी नहीं कि रेगुलर यूज़ कर लोगे, रेगुलर यूज़ करने से बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा, आप इसको गैप में यूज़ कर सकते हो। किसी को टू परसेंट ज़्यादा लगता है तो वो वन परसेंट की तरफ ही जा सकते हैं, बट टू परसेंट जैसे जिनको बहुत ज़्यादा dandruff वगैरह रहता है उनके लिए बेस्ट रहता है, इसलिए डॉक्टर वगैरह सजेस्ट कर देते हैं। इसका ये जो लिक्विड है ये थोड़ा थिक रहता है, रेड कलर में काफ़ी थिक सा रहता है। आप इसको मसलोगे, ठीक है, झाग वगैरह तो अच्छी बन जाएगी। तो आपको इसको अच्छे से स्कैल्प के अंदर लगाना होता है, ऐसा नहीं कि ऊपर लगाकर हेयर्स पे और वॉश कर दिया, नहीं। आपको क्या इसको अच्छे से पहले अपने हेयर्स को गीला करना है, फिर उसके बाद थोड़ा सा आपने लिया हैंड में, देन अच्छे से हैंड पे रब करके आपको बीच में अंदर भी मसाज करनी है, ठीक है। ऊपर तो लगेगा ही कम्प्लीटली, ठीक है। इस वजह से आपको इंटरनल भी मसाज करनी है अच्छे से। मैंने how to use anti dandruff shampoo पे वीडियो कर रखी है, वो वीडियो देख लेना, उस वजह से आप इसको यूज़ कर सकते हो। उसमें टू टाइम यूज़ करना बताया, कॉज इसमें टू परसेंट में ketoconazole है तो आपको ओनली वन टाइम यूज़ करना है, डबल टाइम इसको अप्लाई नहीं करना। इससे क्या बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आपको देखने को मिल सकती है, तो इसलिए इन बातों का आपको ध्यान रखना है। अब जैसे बहुत से लोग जैसे कि धूप में जाते हैं, उसके बाद उनको जैसे कि सर में खुजली होना, यहाँ पे मिड में पेन होना, ये सब चीज़ें देखने को मिलती है, तो ये सब चीज़ों में ये अच्छे से वर्क कर जाता है। आप इस शैम्पू को ट्राई कर सकते हो। शैम्पू को कुछ देर के लिए आपको स्कैल्प पे छोड़ना भी, ऐसा नहीं कि लगाया फटाफट और वॉश कर दिया, नहीं, आपको दो मिनट के लिए इसको स्कैल्प पे पड़े रहने देना है। इतने में आप अपनी पूरी बॉडी पे सोप वगैरह जो बॉडी वॉश वगैरह लगाते हो वो लगा सकते हो, ठीक है। बाद में आपको एक साथ ही पानी डाल के वॉश कर देना है। इस वजह से आप इसको यूज़ करोगे आपकी स्कैल्प बिल्कुल धीरे धीरे क्लियर होने लग जाएगी। मैंने इसके बेनिफिट्स भी आपको बता दिए, ठीक है, आपको मैंने यूज़ करना भी इसको बता दिया। अब बात आ जाती है इसके साइड इफेक्ट्स की। साइड इफेक्ट्स क्या रहते हैं ketocip शैम्पू के? तो मेनली आप जैसे कि यूज़ करोगे वही ड्राइनेस वगैरह मैंने आपको बोला ज़्यादा देखने को मिल सकती है थोड़ी बहुत, कुछ लोगों के हेयर्स फ्रीजी हो सकते हैं, एक दो बार में यूज़ करने से शायद हो सकता है ना हो, बट आप इसको जैसे कि यूज़ करते जाओगे करते जाओगे तो हो सकता है फ्रीजीपन भी देखने को मिले। तो आप दो ड्रॉप ऑयल की लेके अच्छे से कोकोनट ऑयल की या मस्टर्ड ऑयल की लेके अपने हेयर्स को पहले जैसे भी स्टाइल करते हो, जैसे मेरे हेयर्स खड़े हैं तो इस वजह से मैंने स्टाइल किया, देन बाद में क्या किया मैंने दो ड्रॉप ऑयल के लिए अच्छे से हैंड में मसली, वो हैंड मैंने एक तो आगे मार लिया, दो हैंड पीछे बाद में ऐसे इस वजह से कर दिए, तो इस वजह से आप कर सकते हो। इससे क्या आपके इसमें शाइन भी बनी रहेगी, ड्राई फ्रीजी भी नहीं लगेंगे। तो बस यही रिव्यू था इस शैम्पू का। काफ़ी अच्छा शैम्पू है, बट ज़्यादा dandruff है तब यूज़ करना, ठीक है। टू परसेंट में थोड़ा बहुत dandruff रहता है तो और बहुत से अच्छे शैम्पू आते हैं वो आप ले सकते हो, ठीक है, जो आपको इतने ज़्यादा ड्राइनेस वगैरह फ्रीजीपन नहीं देंगे। तो बस आज के वीडियो में इतना था। तो वीडियो पसंद आई लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।